Hello friends, welcome to I study. एक नई वीडियो में एक नई अपडेट के साथ आप लोगों का स्वागत है। HSSC Haryana staff selection commission की ओर से सीईटी का एग्जाम कंडक्ट करवाना है पाँच नवंबर से, लेकिन अभी तक भी इसका admit card download करने का लिंक HSSC की ओर से नहीं प्रोवाइड किया गया है। यह एग्ज़ाम पाँच नवंबर को होना है, लेकिन एक बहुत बड़ी न्यूज़ निकल कर आ रही है HSSC की तरफ से, जिनका भी एग्ज़ाम पाँच नवंबर को होना है उन पर्टिकुलर कैंडिडेट को एसएमएस के द्वारा इन्फॉर्म किया जा रहा है। एक एसएमएस किसी कैंडिडेट के द्वारा मुझे भेजा गया है, उसकी जानकारी मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूं कि उस कैंडिडेट का एग्ज़ाम कब और किस शिफ्ट में होने वाला है। तो चलिए हम लोग जो पर्टिकुलर एसएमएस आ रहा है वो देख लेते हैं। ये एसएमएस आप लोग भी पढ़ सकते हैं। इस एसएमएस में क्या चीज़ मेंशन कर रखी है हम दे-, लोग देख लेते हैं। Dear candidate, your CET exam will be conducted on पाँच नवंबर। इस कैंडिडेट का जो, इस क्या मैक्सिमम कैंडिडेट का जो एग्जाम होना पाँच नवंबर को होगा और मॉर्निंग शिफ्ट में होगा। रिपोर्टिंग टाइम भी मेंशन कर रखी, सुबह आठ बजे फर्स्ट शिफ्ट में इस कैंडिडेट का एग्जाम होने वाला है। नेक्स्ट इन लोगों ने सिटी भी आप लोगों के डिक्लेयर कर दिया कि किस सिटी में होगा, तो हिसार सिटी में जो इसका कैंडिडेट का एग्जाम होगा। तो मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है, आप लोग भी अपने एसएमएस जो टेक्स्ट एसएमएस होता है उसको चेक कर लीजिए। मैं भी आप लोगों पर भी HSSC की ओर से एक एसएमएस के द्वारा इन्फॉर्म कर दिया होगा। अगर एसएमएस नहीं आया है तो आप लोग अपनी ईमेल चेक कर सकते हैं। मैं भी उन लोगों ने ईमेल करके इन्फॉर्म कर दिया होगा कि आप लोगों का एग्जाम किस डेट में और किस शिफ्ट में एंड किस सिटी में होने वाला है। अगर अभी भी आप लोगों के पास कोई भी एसएमएस नहीं आया तो आप लोग मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। जिस भी कैंडिडेट के पास एसएमएस आ गया वो भी मुझे कैंडिडेट एसएमएस करके बता सकते हैं कि उसका एग्जाम पाँच नवंबर को किस शिफ्ट में होने वाला है। अगर कोई और भी डाउट है आप लोगों का तो आप लोग कमेंट करके बता सकते हैं। बस यही इन्फॉर्मेशन देनी थी। अगर आप लोगों को मेरे द्वारा दी गई इन्फॉर्मेशन पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं। अगर चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। जैसे ही HSSC की ओर से सीईटी का admit card download करने का लिंक एक्टिवेट किया जाएगा उसको जानकारी आप लोगों को मेरे द्वारा सबसे पहले दे दी जाएगी। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you.